अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं फिर से आया हूँ और आप लोगों के सामने। तो मैं ये कहूँगा आज बहरूपिया के बारे में कि जो ये बहरूपिया है ना, आप लोग तो इसको समझ गए होंगे। अगर पब्लिक इससे मोहब्बत करती ना तो बट ये जीत जाता। तो सोनी चैनल वालों से ये कहूँगा कि आपने मेरा जो सपोर्ट किया, जो मैंने यूट्यूब में बोला कि जो भी वोटिंग करवाना तो सही करवाना, आप लोगों ने सही करवाया है और पब्लिक बिल्कुल समझ चुकी है कि ये कैसा इंसान है जो बहरूपिया इसके लिए, पैसों के लिए। और कुछ लोग जो हैं मेरे चाहने वाले या मेरे प्यार करने वाले, वो हमेशा मुझे प्यार करते रहेंगे। और मैं आज बहरूपिया की बात करूंगा कि सारी जो पब्लिक है ना, वो बहरूपिया को जान चुकी है। कुछ पब्लिक है जो नहीं जानी है, जानने वालों को मैं बताता हूँ, नहीं जानने वालों को वो भी मैं बताता हूँ। कुछ पब्लिक जान चुकी है इस आँख से, अब कुछ पब्लिक नहीं जानी है, अभी भी चश्मा लगाए हुए। तो मैं कहूँगा कि चश्मे को उतार कर देखो या चश्मे का एक आईना उतार कर देखो कि शोएब इब्राहिम अपने कैमरे में सच दिखाता है कि नहीं दिखाता है। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा। और मुझको जो बोलता है कि आमिर की ज़िंदगी पैसा है, मेरी ज़िंदगी पैसा नहीं है, तुम्हारी ज़िंदगी पैसा है। तुम मुझे तोहमत देते हो, तुम मुझे देते हो तोहमत। अरे मैं तुम्हें अच्छे से जानता हूँ, तुम प्रीति मांग के खाने वाले शख्स हो यार, तुम प्रीति मांग मांगने वाले शख्स हो। हमारी प्रॉपर्टी को, हमारी खेती को अपना बना लेते हो। तुम्हारा वहाँ क्या है? जो भी है हमारा है, तुम्हारा वहाँ कुछ नहीं है। हमारी प्रॉपर्टी को अपनी प्रॉपर्टी बनाते हो, हमारे ट्रैक्टर को तुम अपना ट्रैक्टर बनाते हो, हमारी कार को तुम अपनी कार बनाते हो। तुम्हारा मौदा में क्या है? तुम्हारा एक दोस्त है कोई मौदा में? तुम मुझे ये बता दो, तुम्हारी औकात क्या है वो मैं जानता हूँ। हम्म? है? तुमने क्या कहा था? एक एक मैसेज रखा है आमिर का। ये सारी जनता को, ये सारी आवाम को आमिर की मैसेज तो दिखा दो कि आमिर ने तुमसे क्या मांगा है। इस जनता से, इस अवाम से आमिर ने क्या मांगा है।
बहरूपिया, पब्लिक को इतना मत बेवकूफ़ बनाओ। ये मेरी पब्लिक से गुजारिश है कि आप लोग मुझे ट्वेंटी परसेंट जान चुके हो और एट्टी परसेंट नहीं जाने हो, इस बहरूपिया को पहचान जाओ। ये सिर्फ पैसों के लिए है। मैं आपको बता रहा हूँ, एक दिन आप लोगों को ज़रूर एहसास होगा कि यार आमिर सच बोलता था। अभी भी मैं कहता हूँ, आप मेरा यकीन करो। लड़की जो रोली थी वो देखो, फलक को देखो, अभिषेक को देखो। जो शख्स अपने मामू का नहीं हो सकता वो तुम्हारा कहाँ से हो जाएगा। ज्ञान देते हैं, खुश रहो और प्यार बांटो। हुँ? तुम लोग प्यार के काबिल हो? हुँ? तुम लोग प्यार के काबिल नहीं हो, तुम लोग पैसे के काबिल हो। तुम लोग की औकात, तुम लोग की, मैं क्या बोलूं यार तुम लोगों को, इतना किसी और को बोल देता ना वो चुल्लू भरे पानी में डूब के मर जाता। हुँ? तुम मुझसे बात करोगे? हुँ? तुम्हारे पापा को नौकरी किसने दी थी? आमिर के पापा ने नौकरी दी थी बैंक में। हुँ? तुम मेरा क्या कर लोगे? कुछ नहीं। कल भी जीरो थे और आज भी जीरो हो आमिर की नज़र में। हुँ? कल भी जीरो थे और आज भी जीरो हो। कुएं में रह के मेंढक को पता नहीं चलता कि मैं किस दुनिया में हूं। हुँ? मैं तुम्हारी सच्चाई, तुम्हारी औकात तुम्हें दिखाकर ही रहूंगा। मेरा कुछ नहीं उखाड़ पाओगे। मुझे बोलते हैं Amir Jahangir यूट्यूबर, समझे? मुझे फर्क नहीं पड़ता यूट्यूब की इनकम से, तुम्हें फर्क पड़ता है यूट्यूब की इनकम से, ठीक है ना? तो मैं, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता कि मेरा कल चैनल होगा कि मोनेटाइज होगा कि क्या होगा कि क्या नहीं होगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता यार। मैं इतना खुद से कमाता हूँ, आया समझ में? तो तुम अपने लहजे में और अपनी लिमिट पे रहो, किरास मत करना, आया समझ में? आज मैं अभी तक तुम्हारा लिहाजा करता था, ठीक है, कि चलो यार हटा दो, ठीक है, तुम अपनी औकात से ज्यादा बढ़ चुके हो। हुँ? पब्लिक को दिखाओ ना मेरे को स्क्रीनशॉट कि मैंने तुमसे क्या मांगा है।
ये सारी पब्लिक को बता दो कि Amir Jahangir ने तुमसे कभी एक रुपया मांगा हो, ये सारी दुनिया से किसी से एक रुपया तुम्हारे नाम से मांगा हो तो तुम मुझे बता दो। तुम मुझे ब्लेम देते हो। अगर मैंने, अगर तुम मुझे एक मैसेज सारी पब्लिक को दिखा दो या एक मेरी रिकॉर्डिंग दिखा दो कि मैंने तुम्हारे नाम से क्या क्या मांगा है, मैं सारी पब्लिक के सामने कहता हूँ, हाथ जोड़ के लोगों से माफ़ी मांग लूँगा कि मैंने गलती है, मुझसे मुझसे गलती हो गई है। इतना पब्लिक की नज़र में अच्छा मत बनो बेरुपिया। तुम्हारी औकात के बारे में ये मुझे पता है कि तुम्हारी औकात क्या है, ये सारी पब्लिक नहीं जानती। एक एक करके पब्लिक जानेगी। मेरी वीडियो तीन तीन लाख लोग देख रहे हैं, एक टाइम आएगा एक एक मिलियन लोग देखेंगे। जब तीन लाख लोग देख सकते हैं तो एक मिलियन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं सारी पब्लिक से यही कहूँगा, सारी आवाम से कहूँगा कि आप उसको कमेंट करो, आप उसको मैसेज करो कि मेरे अंकल ने जो बोला, मेरे जो पापा ने बोला, उसका सबूत दिखा दे। मेरे पापा के बारे में बोल के दिखा दे, मेरे अंकल के बारे में बोल के दिखा दे। मैं सारी महफिल के सामने हाथ जोड़ के बोलूँगा कि मैंने गलती की, मेरे अंकल ने गलती की, मेरे पापा ने गलती की है। इस बहरूपिया के चक्कर में मत पड़ो, ये अपने पैसे कमाने के लिए ये कुछ भी कर सकता है। मैंने आपको बताया ना कि इसके पापा को नौकरी देने वाला Amir Jahangir का पापा है। इस बात का ये सबूत दे के दिखा दे कि ये मैं इस बात को मैं गलत बोलता हूँ कि नहीं बोलता हूँ। ठीक है, मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि प्लीज़ आप मेरी वीडियो को देखिए, चैनल को लाइक करो या सपोर्ट ना करो, मुझे कोई इससे मतलब नहीं है। लेकिन जो मुझे प्यार करने वाले हैं, जो मुझे चाहने वाले हैं, वो मुझे लाइक करेंगे, वो मुझे सपोर्ट करेंगे। आज मैं एक जनता के बारे में बोलना चाहूँगा, जो आप लोग कमेंट करते हो ना, उससे Amir Jahangir को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Amir Jahangir जैसा है वैसा ही रहेगा। तो मुझे कोई भी कमेंट करो गलत, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। और जो मुझे प्यार करने वाले हैं, जो मुझे चाहने वाले हैं, वो हमेशा मुझे प्यार करते रहेंगे, वो मुझे हमेशा चाहते रहेंगे। और बहुत जल्द मैं दूसरे सबूत के साथ मिलता हूँ, और जिस दिन मैं लाइव आऊँगा उन, उस दिन मैं आप लोगों से बता दूंगा मैं किस दिन लाइव आ रहा हूँ। और जिस दिन मुझे हकीकत बतानी होगी उस दिन तारीख और टाइम सब कुछ Amir Jahangir बताएगा। और Amir Jahangir का अब कोई भी उखाड़ने वाला नहीं है। ठीक है, प्लीज़ मैं जनता से यही कहता हूँ हाथ जोड़ के, प्लीज़ सच देख लीजिए, सच क्या है झूठ क्या है। आने वाले वक्त में एक दिन इस बंदे का आप यही कहोगे कि Amir Jahangir तुम सच बोलते थे। प्लीज़ कैमरे में मत जाओ, रियल देखो, रियल क्या है। जो शख्स अपने दादी के इंतकाल में न जाए, जो शख्स अपने मामू के इंतकाल में न जाए, जो शख्स अपनी बहन की शादी में न जाए, उस शख्स को जीने का अधिकार नहीं है, मर जाने का अधिकार है। बेहरूपिया की ज़िंदगी तो लोग बहुत जीते हैं, ठीक है। मैं क्या कहूँगा, जो मेरे सवाल थे, जो मेरे जवाब थे, मैं आप लोगों के हमेशा आप लोगों के सामने लेके आता हूँ और ज़िंदगी रही हमेशा मैं लेकर आता रहूँगा। आप लोग मेरा वीडियो देखते हो, लाइक करते हो, सपोर्ट करते हो, इसके लिए दिल से थैंक यू सो मच. बस इतना ही कहूँगा, प्लीज़ इस बहरूपिया को बहुत अच्छे से देख लो। अगर थोड़ी सी इंसानियत होती ना तो ये जीत जाता। पब्लिक जान चुकी है कि ये शख्स कैसा है, कुछ पब्लिक बाकी है, एक आंख से पब्लिक देख चुकी है, एक आंख से पब्लिक बाकी है। उस पब्लिक भी उस दिन ये आंख भी पब्लिक समझ जाएगी कि ये कैसा है। और चैनल की बात रह गई तो यार मेरे चैनल पे कुछ भी हो जाए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। अल्लाह खिलाता है और अल्लाह पिलाता है, कोई किसी के बाप का नहीं खाता है। मैं तुम्हारे नाम से नहीं खाता हूँ, आया समझ में? अपनी मेहनत के दम से खाता हूँ, अपने दम से खाता हूँ, अपनी बीबी की कमाई से नहीं खाता हूँ। मैं इंसान हूँ, बहरूपिया नहीं हूँ। एक कमेंट दिखा दो ना पब्लिक को कि मैंने तुमसे क्या मांगा, तुम्हारे नाम से मैंने क्या मांगा। थू है तुम्हारी ज़िंदगी को।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।